बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to our channel I C P H S R Y K. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे सब्जेक्ट Biochemistry में चैप्टर Amino acid को, और ये लेक्चर Amino acid पे फर्स्ट लेक्चर है हमारा। तो Amino acid में सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस Amino acid टर्म को आप Amino acid भी प्रोनाउंस कर सकते हो। तो Amino acid का इंट्रोडक्शन में सबसे पहले उसकी डेफिनेशन है that amino acids are the building blocks of protein, यानी कि Amino acid Amino acid आपस में मिलके जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनाएंगे वो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर कहलाती है प्रोटीन। तो Amino acid मोनोमर हैं प्रोटीन के, मोनो कहते हैं हम वन को, मर मॉलिक्यूल को, तो मोनोमर मतलब सिंगल मॉलिक्यूल या वन मॉलिक्यूल। तो Amino acid वो अकेला मॉलिक्यूल होता है जब वो कहलाता है Amino acid, जबकि बहुत सारे Amino acid जब आपस में मिलते हैं तो बनाते हैं पॉलीमर। पॉली कहते हैं हम मैनी को। तो जो Amino acid Amino acid आपस में मिलकर जो पॉलीमर बनाएंगे, जो मैनी मॉलिक्यूल वाला कंपाउंड बनाएंगे वो कहलाता है, या जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनाएंगे वो कहलाता है प्रोटीन। तो amino acids are the monomer of biopolymer. Amino acid monomer है या Amino acid सिंगल यूनिट है, किसके सिंगल यूनिट है? बायोपॉलीमर के। और वो बायोपॉलीमर क्या कहलाता है? Which is called as protein. They form protein by a biochemical bond. अब ये जो Amino acid हैं ये आपस में अटैचमेंट के साथ प्रोटीन बनाते हैं, यानी कि Amino acid Amino acid के साथ जुड़ के या मिल के प्रोटीन बनाएंगे। तो they form protein by a biochemical bond, और ये जो बॉन्ड जिसके थ्रू आपस में जुड़े हुए होते हैं वो कहलाता है बॉन्ड पेप्टाइड बॉन्ड, या फिर वो कहलाता है पेप्टाइड लिंकेज। ये इस वक्त आपके सामने स्ट्रक्चर नज़र आ रही है, ये स्ट्रक्चर है Amino acid की। इसमें आपको एक सेंटर में कार्बन नज़र आ रहा है जिसके साथ एरो का इंडिकेशन भी आपको शो हो रहा है अल्फ़ा कार्बन के नाम से। तो जो सेंटर में कार्बन है, ये कार्बन जो सेंट्रल कार्बन है ये कहलाता है अल्फ़ा कार्बन। इस अल्फ़ा कार्बन के दोनों साइड पे एक एक ग्रुप है। एक साइड पे आपको नज़र आ रहा होगा अमाइनो ग्रुप जो कि है एन एच टू, जबकि दूसरे साइड पे आपको नज़र आ रहा होगा carboxylic acid group C double O H. ये जो कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है इसको हम कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप भी प्रोनाउंस कर सकते हैं। तो ये कार्बन जिसके साथ, यानी कि कोई भी कार्बन जिसके साथ फंक्शनल ग्रुप अटैच हो वो कार्बन कहलाता है अल्फ़ा कार्बन। इस वक्त आपको जो सेंटर में कार्बन नज़र आ रहा है उसके साथ दो फंक्शनल ग्रुप अटैच हैं, एक साइड पे अमाइनो ग्रुप, दूसरी साइड पे कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप। इस वजह से ये सेंटर वाला कार्बन कहलाता है अल्फ़ा कार्बन। इसी अल्फ़ा कार्बन, क्योंकि आपको पता है हर कार्बन के चार बॉन्ड बनेंगे, तो इसी कार्बन के दो बॉन्ड तो हो गए इन दो फंक्शनल ग्रुप के साथ, बाकी रह गए रिमेनिंग टू। तो वो जो दो ग्रुप्स हैं उसमें इसके साथ एक हाइड्रोजन अटैच होगा, जबकि फोर्थ अटैचमेंट या फोर्थ बॉन्ड जो होगा वो बॉन्डेड होगा आर। इस आर को हम बोलेंगे कि ये एल्काइल है या ये साइड चेन है। इस आर ग्रुप के साथ यहाँ पे कोई भी अल्काइल चेन में कार्बन के साथ किसी भी ग्रुप की अटैचमेंट हो सकती है। ये अल्काइल ग्रुप जो है या ये साइड चेन है या ये आर है, ये एसिडिक भी हो सकता है, ये बेसिक भी हो सकता है, ये कैसा भी हो सकता है, ये स्ट्रेट चेन भी हो सकती है और ये एरोमेटिक या रिंग फॉर्म में भी हो सकता है। अब बात करते हैं Amino acid के इन दो फंक्शनल ग्रुप की, जो कि एक है अमाइनो ग्रुप, दूसरा है कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप। तो बेसिकली जो Amino acid का नाम है वो इन्हीं दोनों ग्रुप की बेस पे है। अमाइनो, इस एक अमाइनो ग्रुप की वजह से एसिड, जो इसी Amino acid का दूसरा नाम का जो दूसरा हिस्सा है एसिड, वो कार्बोक्सिलिक एसिड के एसिड से लिया गया है। तो Amino acid में दो फंक्शनल ग्रुप होते हैं, एक है अमाइन ग्रुप, दूसरा है कार्बोक्सिलिक एसिड, तो ये कहलाया Amino acid. इस वक्त आपके सामने जो स्ट्रक्चर शो हो रही है, इसमें आपको चारों ग्रुप्स को अलग अलग से हाईलाइट करके दिखाया गया है कि सेंट्रल कार्बन जो कि सेंटर में आपको कार्बन नज़र आ रहा है, ये अल्फ़ा कार्बन कहलाता है। इसके साथ चार ग्रुप्स अटैच होते हैं, एक होगा अमाइनो ग्रुप एन एच टू, दूसरा होगा कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप, ये कार्बोक्सिलिक एसिड होता है सी डबल ओ एच, तीसरा होगा हाइड्रोजन, जबकि फोर्थ वन होगा अल्काइल ग्रुप या आर ग्रुप जो कि कहलाता है साइड चेन में। ये इसके अलावा हमने एक और डेफिनेशन में हमने एक और बात ये पढ़ी कि यही जो अमाइनो एसिड्स होते हैं ये Amino acid मोनोमर होते हैं, यानी अकेला अकेला जब होगा, सिंगल यूनिट होगा तो ये कहलाएगा Amino acid. जबकि ये Amino acid जब एक दूसरे के साथ मिल जाएंगे तो जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर कहलाई बनेगी वो कहलाएगी प्रोटीन। तो इस वक्त आपके सामने जो ऊपर टॉप पे नज़र आ रहे हैं वो आपको जिसके बीच में दो, जो दो स्ट्रक्चर हैं जिनके बीच में एक प्लस का साइन है, ये दोनों हैं Amino acid Amino acid की स्ट्रक्चर। अगर आप नोट करो जो बात अभी हमने जो स्ट्रक्चर हमने अभी पढ़ी सेम ये वही वाली स्ट्रक्चर है। सेंटर में जो रेड कलर से सी कार्बन शो हो रहा है आपको, ये अल्फ़ा कार्बन या सेंट्रल अल्फ़ा कार्बन आपको इंडिकेट करता है। इसी कार्बन के साथ जैसे हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया, इसी कार्बन के साथ एक अमाइनो ग्रुप की अटैचमेंट है, इसी कार्बन के साथ आपको कार्बोक्सिलिक ग्रुप की अटैचमेंट नज़र आ रही है। तीसरा इसी कार्बन के साथ हाइड्रोजन अटैच है, फोर्थ वन अल्काइल ग्रुप की भी अटैचमेंट नज़र आ रही है। बिल्कुल सेम ऐसे का ऐसा Amino acid आपने एक और लिखना है, यानी कि जहाँ जैसे आपने अमाइनो ग्रुप एक साइड पे लिखा बिल्कुल वैसे ही अगले Amino एसिड का भी आपने अमाइनो ग्रुप उसी साइड लिखना है और कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप सेम उसी साइड लिखना है। तो इस वक्त आपको नज़र आ रहा है कि दो Amino acid आपस में अटैच हो रहे हैं। ये दोनों जब अटैच होंगे तो बेसिकली कार्बोक्सिलिक एसिड का हाइड्रोक्सिल ओ एच और अमाइनो ग्रुप का हाइड्रोजन एच, ये दोनों यहाँ Amino acid से रिमूव हो जाएंगे। आपको पता है जब एक हाइड्रोजन एक हाइड्रोक्सिल मिलते हैं तो क्या बनता है, एच टू ओ, वाटर। एक वाटर मॉलिक्यूल यानी कि दो Amino acid आपस में जुड़ेंगे तो एक वाटर मॉलिक्यूल रिमूव होगा इस प्रोसेस में। अब ये जब वाटर मॉलिक्यूल रिमूव हो रहा है तो इसके वजह से कार्बोनाइल कार्बन का बॉन्ड और अमाइनो ग्रुप का जो नाइट्रोजन है उसके बीच में एक और बॉन्ड बनेगा, जो कि सेकंड स्ट्रक्चर जो कि नीचे आपको स्ट्रक्चर शो हो रही है, यहाँ पे ये ब्लू कलर से जो बॉन्ड शो हो रहा है ये अटैचमेंट हो जाएगी इन दोनों की।
अब इसकी वजह से क्या होगा, दो Amino acid थे पहले, अब एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बन गया। पहले दो मोनोमर थे, अब एक कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर या पॉलीमर स्ट्रक्चर बन गया। वो जो है इस एक बॉन्ड की वजह से बना है। ये बॉन्ड मौजूद होता है कार्बोनाइल कार्बन और अमाइनो ग्रुप के नाइट्रोजन के बीच में। तो कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में जो बॉन्ड मौजूद है, ये बॉन्ड कहलाता है पेप्टाइड बॉन्ड या ये बॉन्ड कहलाता है पेप्टाइड लिंकेज। तो ये पेप्टाइड लिंकेज होगी जिसकी वजह से आपका जो Amino acid है वो प्रोटीन बना लेगा। Various number of amino acid join to one another. जैसे अब इस वक्त हमने जो स्ट्रक्चर देखी, आपने देख सकते हो कि आप दो Amino acid एक दूसरे के साथ मिले और एक पेप्टाइड बॉन्ड बनाया तो ये कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनी। तो इसी तरह से different number of amino acid एक दूसरे के साथ ज्वाइन हो सकते हैं, अटैच हो सकते हैं। कैसे? With peptide bond. Peptide bond के थ्रू अटैच होंगे ये, और जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनाएंगे वो कहलाएगा फॉर्म प्रोटीन। वो जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनेगी वो कहलाएगी protein. There are twenty different kinds of amino acid. अब ये जो इस वक्त हम Amino acid की बात कर रहे हैं कि ये Amino acid आपस में अटैच होंगे तो total twenty different kind of amino acid होते हैं, but with different combination they form different kind of protein. लेकिन ये जो बीस different kind of amino acid हैं ये अब एक दूसरे के साथ डिफरेंट कॉम्बिनेशन से, डिफरेंट अटैचमेंट से जो जो न्यू स्ट्रक्चर बनाएंगे वो प्रोटीन कहलाती है। इस वक्त आपके सामने शो हो रहा है तीन कलर में, आपको ये सिर्फ और सिर्फ इंडिकेट करने के लिए कि तीन अलग अलग Amino acid हैं। एक ब्लू कलर से शो हो रहा है, एक ग्रीन से, एक पिंक से। तो ये तीनों अलग अलग Amino acid हैं, तीनों एक दूसरे के साथ अटैच होंगे, लेकिन किसके थ्रू अटैच होंगे? एक बॉन्ड के थ्रू अटैच होंगे। ये बॉन्ड इंडिकेट कर रहा है यहाँ पे इसको एरो में कि ये पेप्टाइड लिंकेज या पेप्टाइड बॉन्ड कहलाता है। तो ये तीनों Amino acid आपस में मिलकर जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनेगी वो प्रोटीन की होगी। इस वक्त आपके सामने जो चेन शो हो रही है वो चेन प्रोटीन के लिए शो हो रही है, और उसमें जो हर एक बॉल या हर एक मोनोमर है, हर एक सिंगल यूनिट है, वो सिंगल यूनिट Amino acid को शो कर रहा है। तो बिल्कुल ऐसे ही different kind of amino acid अलग अलग तरह के अलग अलग कलर शो करने का मकसद है कि अलग अलग तरह के Amino acid आपस में एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, और ये जो सेंटर में आपको बॉन्ड या सिंगल चेन नज़र आ रही है, सिंगल लाइन नज़र आ रही है ब्लैक कलर की, वो पेप्टाइड लिंकेज को शो कर रही है। तो different kind of amino acid, अलग अलग तरह के Amino acid एक दूसरे के साथ जुड़ जाते हैं एक बॉन्ड के थ्रू, वो बॉन्ड कहलाता है पेप्टाइड बॉन्ड, और ये सब आपस में मिलकर जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बनाते हैं वो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर कहलाती है प्रोटीन। इसके अलावा हमने एक और बात की अभी थ्योरी में कि there are twenty different kind of amino acid. तो बेसिकली वो जो twenty different kind of amino acid हैं ये इस वक्त आपके सामने स्ट्रक्चर में शो हो रहे हैं। ये हैं वो बीस स्ट्रक्चर जो कि डिफरेंट Amino acid के के स्ट्रक्चर्स हैं। तो ये जो ट्वेंटी डिफरेंट Amino acid हैं, हम फर्दर क्लासिफिकेशन में इनको और ज़्यादा एक्सप्लेन करके पढ़ेंगे, लेकिन फ़िलहाल ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि जो हमने अभी अभी बात पढ़ी, हमने जो अभी अभी पॉइंट पढ़ा कि twenty different kind of amino acid होते हैं, तो वो ये होते हैं।
स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो ये सेम वही स्ट्रक्चर है जो कि हमने अभी इंट्रोडक्शन में ही डेफिनेशन में ही डिस्कस कर ली थी। अगर आपको वहीं समझ आ गई है तो ये आपको बिल्कुल ही ईजी लगेगा। स्ट्रक्चर क्या है? Amino acid has very simple structure. Amino acid की बिल्कुल सिंपल स्ट्रक्चर होती है। It contain a central alpha carbon. वही कार्बन जो कि अभी हम बात कर रहे थे, वो कार्बन जो कि फंक्शनल ग्रुप के साथ अटैच है, वही कार्बन जो कि सेंटर में बीच में मौजूद है, सबके दरमियान में मौजूद है, वो कार्बन अल्फ़ा कार्बन है। इसके आगे जो ब्रैकेट में लिखा है बेसिकली अल्फ़ा कार्बन की डेफिनेशन है कि the carbon attached with the functional group, वो कार्बन जो कि फंक्शनल ग्रुप के साथ अटैच्ड हुआ हुआ हो, यानी कि फंक्शनल ग्रुप कौन से आपके पास, अमाइनो ग्रुप एन एच टू जो कि एक साइड पे मौजूद है, दूसरा है कार्बोक्सिलिक एसिड जो कि लेफ्ट साइड पे मौजूद है। तो अमाइनो ग्रुप और कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप दो फंक्शनल ग्रुप के साथ जो जिस कार्बन के साथ अटैच होता है वो कार्बन कहलाता है अल्फ़ा कार्बन या सेंट्रल कार्बन। यहाँ पे एरो से इंडिकेट कर दिया आपको, सेंटर में जो कार्बन है वो है अल्फ़ा कार्बन। वो अल्फ़ा कार्बन क्यों कहलाता है? क्योंकि उसके साथ दो फंक्शनल ग्रुप अटैच हैं। कौन से फंक्शनल ग्रुप पे अटैच हैं? एक है अमाइनो ग्रुप, दूसरा है कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप। इस कार्बोक्सिलिक एसिड को हम कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप भी प्रोनाउंस करते हैं। तो दो फंक्शनल ग्रुप अटैच हैं इसके साथ, और आपको पता है हर कार्बन के चार बॉन्ड बनेंगे। तीसरा बॉन्ड जो है वो हाइड्रोजन के साथ, तीसरा ग्रुप यहाँ पे हाइड्रोजन है, फोर्थ वन जो है वो एल्काइल है। ये जो आर है हम इसको एल्काइल कहेंगे और इसके अलावा ये साइड चेन कहलाता है। तो ये चारों इसके साथ ग्रुप अटैच हैं, किसके साथ अटैच हैं? अल्फ़ा कार्बन के साथ। अब इसमें दो मेन फंक्शनल ग्रुप हैं, एक है अमाइनो ग्रुप, दूसरा है कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप। ये अमाइनो और ये कार्बोक्सिलिक एसिड, यानी कि ये अमाइनो पार्ट और एसिडिक पार्ट दोनों मिल के जो स्ट्रक्चर बनाएंगे तो ये हमारी जो स्ट्रक्चर कहलाएगी ये, ये कहलाएगी general structure of amino acid. इसके अलावा जो आर है यहाँ पे, ये आर चेंज हो सकता है, ये आर वेरी कर सकता है, बाकी जो तीनों ग्रुप हैं वो सेम रहेंगे। इस आर के चेंज होने पे आपका Amino acid चेंज हो जाएगा। अब जो हमने बातें स्ट्रक्चर के लिए पढ़ी सारी, वो सारी थ्योरी की फॉर्म में यहाँ पे लिखी गई हैं। इसको एक नज़र अगर आप देख लें तो बिल्कुल ईजी है। There are present an acidic group on one side. यहाँ मैं आपको दिखा दूँ कि एक एसिडिक ग्रुप मौजूद है जो कि कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है। कार्बन के एक साइड पे एसिडिक ग्रुप मौजूद है जो कि कार्बोक्सिलिक एसिड है। तो an acidic group on one side and amino group on other side of alpha carbon, और दूसरी साइड पे नज़र आ रहा है आपको अमाइनो ग्रुप। तो अल्फ़ा कार्बन के एक साइड पे एक एसिडिक ग्रुप है जो कि है कार्बोक्सिलिक एसिड, जबकि दूसरी साइड पे अमाइनो ग्रुप है। Hydrogen is present on alpha carbon with the R group. आप देख सकते हो यहीं पे अल्फ़ा कार्बन के साथ हाइड्रोजन भी मौजूद है और R group alkyl chain side chain भी मौजूद है।
The R group, ये जो अल्का साइड चेन है, अल्काइल ग्रुप है, ये आर ग्रुप में वेरी टू प्रोड्यूस, ये आर ग्रुप चेंज हो सकता है। अभी अभी हमने बात की कि ये आर ग्रुप या अल्काइल ग्रुप सब में चेंज हो सकता है। अगर ये चेंज होगा तो आपका Amino acid की जो टाइप है, आपके Amino acid की जो स्ट्रक्चर है वो भी चेंज हो जाएगी, उसकी जो किस्म है वो भी चेंज हो जाएगी, उसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उसकी जो खसूसियात हैं वो चेंज हो जाएंगी सिर्फ इस एक आर ग्रुप के चेंज होने से। The R group may vary to produce different type of amino acid. It means the kind of all amino acid depend upon the nature of R group. तो अब क्या पता चला आपको कि किसी भी तरीके का अमाइनो, किसी भी तरह का Amino acid होगा, उस की जो नेचर है वो डिपेंड करती है सिर्फ और सिर्फ आर ग्रुप पे या अल्काइल ग्रुप पे। So comprehensively we can say that except glycine. अब ये ग्लाइसिन के अलावा क्यों इस बात को हम डिस्कस करते हैं, लेकिन except glycine all the amino acid contain following unit with alpha carbon. तो ग्लाइसिन के अलावा हर Amino acid में आपको ये यूनिट मिलेंगे कि सेंटर में अल्फ़ा कार्बन होगा, उसके साथ एक नंबर वन पे अल्काइल ग्रुप अटैच है, नंबर टू पे कार्बोक्सिलिक ग्रुप अटैच है, अमाइनो ग्रुप अटैच है और फोर्थ हाइड्रोजन एटम अटैच है। तो हर Amino acid में ये चार ग्रुप अटैच होते हैं। किसके साथ अटैच होते हैं? अल्फ़ा कार्बन के साथ अटैच होते हैं, सिवाय ग्लाइसिन के। अब ग्लाइसिन की यहाँ पे क्यों बात की गई? क्योंकि ग्लाइसिन यहाँ आपको टॉप पे फर्स्ट स्ट्रक्चर जो नज़र आ रही है, ये स्ट्रक्चर है ग्लाइसिन की। ग्लाइसिन के सिवाय क्यों बात की गई? क्योंकि ग्लाइसिन एक अकेली ऐसी स्ट्रक्चर है जहाँ पे सेंटर में सेंट्रल कार्बन है, कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप है, अमाइनो ग्रुप है और हाइड्रोजन ग्रुप है, जबकि अल्काइल ग्रुप की जगह ग्लाइसिन एक अकलौती ऐसी स्ट्रक्चर है जिसमें अल्काइल ग्रुप की जगह भी हाइड्रोजन की ही अटैचमेंट होती है। इसके अलावा हर Amino acid में अल्काइल या साइड चेन में अटैचमेंट होगी सिवाय ग्लाइसिन के। तो ये तो था सारा इंट्रोडक्शन। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ Amino acid, जिसमें further standard non standard classification amino acid की। तो नेक्स्ट लेक्चर में क्लासिफिकेशन करेंगे। तब तक स्टे ब्लेस्ड, अल्लाह हाफिज़।